हेलो एंड वेलकम तो मा यूट्यूब चैनल ओमेगा क्लासेस दोस्तों पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि लॉग ट्राइंगल क्या होता है वेक्टर एडिशन में ठीक है उसके बाद में वेक्टर का एडिशन कैसे किया जाता था पैरलल वेक्टर कैसे एड होते थे ए आज का हमारा टॉबिक होगा लॉग वेक्टर एडिशन के लिए कब और कैसे यूज किया जाता है उसका रिजल्टर हम केस निकालते हैं तो इसको लॉग में पुरा बतावने माला हूं ठीक है लॉग का हर एक पार्ट में एक्स्प्रेंट करने माला हूं वीडियो को एं तर लॉग प्राइंगल हमने पड़ा था उसमें दो वेक्टर दिये थे यह वेक्टर यहां पे खतम होता था यह दूसरा वास स्टार्ट करना होता था हमें ठीक है पहला मालगों पी बार है दूसरा ट्यूब आ रहे है तो रिजल्टंट हम केसे निकालते थे एक थर्ड ठीक है तो इस लॉग को प्रूव करने के लिए हमें लॉग ट्राइंगल का जरूरत पढ़ने वाला है तो पिछला वीडियो जरूर देखना थीक है तब आपको आसनी से समझ में आ जाएगा लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे लेता हूँ ठीक है तो पहले मैं लॉग लॉग लॉग और रंप Ol में लियु लॉग लॉग देखन तर्यों अन सित्थ नॉग लॉग लें बलन की है लॉग लॉग भाल चंब लॉग का लॉग लोग लॉग लिगर लॉग लग लॉग कर देखने committee है means लॉग लॉग कर्टेई रिजल्टन्ट इस रिप्रेजेंटेड बाइ द डाइगोनल ओफ प्यार्लोरा ठीक है दोस्तों यह मैंने जो लौ लिखा है वोज एक सिंपल सी भाषा में लिखा है ठीक है इसमें हम तोड़ी से मॉडिफिकेशन करने वाले हैं वो केसे करेंगे जब हम लौ प्यार्लोराम को अच्छे से तब टीक है मैं इस लौ को और मॉडिफाई करूंगा अब बताते हो आपको क्या लिखा है वें टू वेक्टर अब यह लौ क्यों करने वाले है तो दो वेक्टर को एड़ करने माले ठीक है तो कितने वेक्टर लगेंगे हमको टू वेक्टर और पिछले इसमें क्या करता हुए रिशन स्टार्टिंग फ्रॉं सेम पॉइंट एड़ करता हूँ स्टार्टिंग फ्रॉं सेम पॉइंट ट्राइंगल लौ में क्या होता था एक वेक्टर खतम होता था तब दूसरा वेक्टर स्टार्ट किया था हमने लेकिन इसमें क्या होने वाला है इसमें दोनों वेक्टर एकी पॉइंट से स्टार्ट होंगे, दोनों का डारेशन अलग-अलग होगा ठीक है यह लोग ट्राइंगल और प्यार्लेलोगराम का डिफरंस ठीक से समझ लो ट्राइंगल में क्या होता था एक वेक्टर खतम होता था उसके बाद में दूसरा स्टार्ट होता था ठीक है लेकिन लोग प्यार्लेलोगराम में क्या होगा दोनों वेक्टर एकी पॉइंट से स्टार्ट होने वाले हैं एक डिफरंस है लोग ट्राइंगल और प्यार्लेलोग पहले लगरां को चार साइट्स होती है उसमें से दो साइट्स लेंगे कुंसी साइट्स होनी चाहिए एज़ेसं साइट्स होनी चाहिए दो addition side को use करके, हम दो same type के vectors represent करेंगे, ठीक है? और parallel रा, then their resultant, तो उन दो vector का resultant हम केसे निका लेंगे? तो उस vector को भी represent करना होंगा, then their vector is represented by the diagonal of the parallel रा, sorry, parallel रांको 2 diagonals होते हैं, तो कौन्सा वाला diagonal resultant लेना? तो इसके आगे में लिखता हूँ, starting, नीचे लिखता हूँ, starting from same point, जिस point से दोनों vector start हुए है, उसी point से हमें क्या करना है? तो मैं डाइराम बना के आपको समझाता हूँ, मानदो कोई एक point है, इस point से दो vector originate होने वाले हैं, मानदों एक vector का नाम है P bar, और इसी point से दूसरा vector निकलने वाला है, जिसका नाम है Q bar, दो vectors है, यह दोनों same type के है, starting from the same point है, यहां से दोनों start हो रहें, एक इधर है और एक उपर, ठीक है, starting from the same points, इनको उन्हें रिप्रेजेंट कर दिया, यह प्यालल राम की एक साइड होगी, और यह क्या होगी, प्यालल राम की दूसरी साइड, इसको पैलल राम में बदल देता हूँ, क्या करंगा, एक dotted line की चुँगा, इसके parallel, इसकी जैसे लेंट वाली, और एक dotted line की चुँगा, इसके parallel, इसकी जितनी लेंट है, उतनी, तो एक parallel बन जाएगा, और उसी point से हम diagonal ड्राउ करेंगे, जिस point से क्या होए है, दोनों वेक्तर originate हुए है, starting from the same point, starting from the same point का मतलब क्या होता है, जिस point से ये दोनों वेक्तर स्टार्ट हुए है, उसी point से हमें diagonal को भी स्टार्ट करना है, तो ये तो diagonal बन जाएगा, प्राइज लोगाम का, ये वाला diagonal होगा, आपका resultant वेक्तर, ठीके, तो दोस्तों ये था law of parallelogram of vectors, क्या था दो टाइप, दो वेक्तर से, सेम टाइप के, सेम पॉइंट से स्टार्ट हो रहे थे, ठीके, उनको हमने रिप्रेंट किया था, magnitude and direction में, किसके help लेके, प्याज लोगाम की, दो साइड्स के help लेके, और दोनों साइड्स के से होंगी, एग्जसेंट होंगी, तो उनका resultant हम के के से निकाने है, उस प्याज लोगाम का डाइगोनल प्रॉब करेंगे, कहा से उसी पॉइंट से, जिस पॉइंट से दो वेक्तर स्टार्ट हो रहे थे, तो यह था मारा theoretical law of parallelogram, अभी हम उसको क्या करते है, प्रूब करते हैं, बहुत आसान है इसको प्रूब करना, law of parallelogram को प है करना है, तो हम कैसे करेंगे, और हमको दिखाना है कि यह जो R वार है यही क्या है, resultant है, यह दो वेक्टर जिनको हमने रिप्रेजेंट किया है, addition side से, उनका यह जो डाइगोनल है, वो resultant है, यह हमें प्रूब करना है, तो इसको प्रूब करने के लिए मैं क्या करता हूँ यह जो क्यूबार है, उसके ही जैसा equal vector ड्रॉब करता हूँ, तो मैं इसको प्रोजेक्ट यहाँ पर कर सकता हूँ, इसके equal vector में ड्रॉब कर सकता हूँ, तो इसका magnitude है, इसका जो direction है, वोई इसका direction है, क्योंकि opposite side swap parallelogram are parallel, parallel का मतलब क्या होता है, कि दोनों का direction सेम है, और अगर दोनों की length भी सेम है, तो दोनों का magnitude भी सेम है, तो इस vector को इसमें add करो, या इस vector को इसमें add करो, एक ही बात है, तो मैं क्या जरता हूँ, प्यूबार का identical equal vector ड्रॉब कर देता हूँ, जहाँ पर P खताम होता है, तो इन दोनों को add करो, या इन दोनों को add करो, बात एक ही है, तो यहां के लिए वो ट्राइंगल को नाम दे देता हूं है ABC इन ट्राइंगल ABC क्या है using law of ट्राइंगल क्या करते हूं P बार प्लस Q बार अगर यह Q बार है तो यह भी Q बार है क्योंकि इक्वल एक्टर ड्रॉआ करा है मैंने मैंगेजिवरो डारेक्टिन दोनों से तो फीबार और क्वार को क्या से निकालते हैं , ट्राइंगल लॉट क्या गोलता है तृसरा वेक्टर ड्रॉआ करहो cumulative first one दे ज्चाहां से पहला वेक्टर स्टार्ट हुआ है और यह थीसरा वेक्टर यह हो एंड कहा होगा जहां पर दूसरा वेक्टर एंड हुआ है तो is equal to r bar बत यहाँ पर देखो but r bar is diagonal of parallelogram hence p bar plus q bar is equal to diagonal यही क्या है हमारा law of parallelogram of vectors तो triangle law का use करके हमने क्या गरा है law of parallelogram को prove कर दिया है उमिद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा अभी हमारा next task होगा कि यह जो vector हमने बनाया है resultant इसका magnitude कितना होगा ठीक है इसकी direction क्या होगी वो सब अभी हमें जानना है अगर p bar एक vector है जिसका magnitude direction हमें मालूम है q bar एक vector है जिसका magnitude direction हमें मालूम है तो इस resultant का magnitude और direction हम k से निकालेंगे तो चलिए वह तो चलिए दोस्तों हम प्रूब कर चुके है कि लॉप प्राइलोग्राम क्या होता है हमें resultant के से मिलता है ठीक है addition side से दो vectors represent करते हैं और उनका resultant हम डाइगोंग से represent कर सकते हैं ठीक है अभी यह resultant है इसका magnitude कितना होगा और direction क्या होगा उसका वह हमें अभी निकाना है तो सबसे पर इस diagram को समझ लो कि दो vectors है एक पी बार दूसरा है क्यों बार उन दोनों वेक्टर को represent किया है दो तो यह पी बार वेक्टर है तो इस पी बार का magnitude क्या होगा और असी तरह से यह Q बार का magnitude कैसे लिखेंगे Q से इसका मतलब क्या होगा उसकी लेंध Q जितनी होगी ठीक है और यह diagonal है यह diagonal क्या है resultant और इसका magnitude क्या होगा र सितना होगा वहार हट जाता ऐसे ज़र नीरु में लिपकते हैं तो आर हट जाता है तो आंको क्या रहma है निकाना है कि र कितना होगा और उसके बाद निकाना है अलफा अलफा क्या है अलफा is the angle made by resultant with the vector p फिर से अलफा क्या है it is the angle made by resultant vector with a p vector और वो डिया को किसे साते हैंगे पॉजिटिव... लाओ अल्फा .Oh no ? इसलिए इसलिए हमें चीजह क्या-क्या मालू होना चाहिए ? हमें मालूम चाहिए की पी कीतना है ? मतलब Q' का magnitude , कितना है ? क्या वेक्तर का magnitude और दोनो वेक्तर में बीच में फीटा निचा है n तो स्तार दोते हैं , हम एक का चानस्त्रुक्शन लाज परेगा निकाल लेकिल्ड हमको पाइथा गरश लगता लेकिन या पर हमको राइट अंगल लेक्षाय मेल रहाँ तो हम क्या राइट एंगल राइगल बनाएंगे तो मैं क्या करता हूँ इसको परएंग नाम देता हूँ A B C D कोडिलाइटरल ABCD is पैजलोगा ठीक है मैं कंस्ट्रक्शन करता हूं और यहां पर लिख देना आप कि P-bar and Q-bar are two vectors P and Q is their magnitude theta is the vector between both the vectors ठीक है हम उतना टाइम पास नहीं करते हैं डारेक प्रूफ की तरफ जाते हैं क्या करता हूं मैं draw cm बोल देता हूं पर्पेंडिकुलर सी से नीचे एक पर्पेंडिकुलर प्रूफ किस पे AB produced AB produced तो मतलब AB को क्या कर देंगे हम extend कर देंगे AB को आगे extend कर देते हैं तो इस AB को मिलिए extend कर दिया यह होगा 90 degree cm है तो इसको एम दिख देता हूं मैं समझ्यार होगा अभी देखना यह लाइन और यह लाइन जो AD लाइन है और BC लाइन है एक दूसरे वो parallel है और यह जो सीधा है AP मैं उसको क्या मान सकता हूं उसकी वजय से क्या होगा यह वी आइगल हमारा थीता हो जागी अब यह वाला अगल में तो एंगल क्या जाएगा cbm is equal to also theta q corresponding angles ठीक उसके बाद में क्या जाएगा देखो इसका length कितना है at का length q है तो bc का length भी कितना होगा q क्योंकि opposite sides of parallel तो यहां पर यहां पर हम पाइथागरस theorem यूज करेंगे कौन सा ट्राइंगल लेंगे cma यह जो बड़ा वाला यह से लिएकर बी तरका length मालूम नहीं कितना है पी यह लेकिन बीएम लेंग्त मालूम नहीं है उसके बाद cm भी मालूम नहीं है तो अहमें क्या करना पड़ेगा बीएम और cm निकालते हैं तो क्या करते हैं इन ट्राइंगल cmb sin theta निकालते हैं sin theta क्या होता है opposite upon hypotenuse तो यह opposite हो गया hypotenuse हो गया cb is equal to cm मतलब वही रहेगा तो यहां के नीचे लिखता हूं में therefore cm is equal to cb sin theta और cb को ठीक से देखो cb मतलब क्या q q sin theta यह हो गया cm काम ने आएगा तो यह आपी में लिख जेता हूं cm की value q sin theta उसी तरह से bm की value निकाल नहीं है cos theta cos क्या होता है adjacent upon hypotenuse तो bm upon bc therefore bm is equal to bc cos theta ठीक है तो bc मतलब क्या तो q cos theta हो जाएगा यह हो जाएगा क्या है तो यह दो में दो इसको क्यों किया यहां पूरा मालूँ होना चेहां दोनों मालू नहीं तो यह तो निकाल दो पूरा आर के तरब जाते हैं, हम यूज़ करेंगे पाइप आउस, तो यहाँ से स्टार्ट करता हूँ है इन ट्राइंगल C, M, A ठीक है, कौन सा ट्राइंगल? राइंगल ट्राइंगल लिख देना इन, राइंगल ट्राइंगल C, M, A क्या होगा, A, C का स्क्वेर is equal to A, M का स्क्वेर plus C, M का स्क्वेर ठीक है, तो अभी A, M को टिक से लिखेंगे A, B, P, M लिखेंगे, पूरा A, M कितना है A से लेके B तर और B से लेके M तो A, M को टिक से लिखेंगे A, B, P, M, Bracket स्क्वेर plus C, M का स्क्वेर इसको solve करते हैं यह है इस bracket में हमको लगाना पड़ेगा a plus b bracket square a plus b bracket square क्या होता है a square plus plus क्या था है 2ab a square plus 2ab plus b square यहां पर b square की जगा पर को है bm है और बार में है आगे का cm square नीचे का दिख रहा है आपको ओके तो यहां पर ठीक से देखो मैं यह तो दिख दूंगा ab का square plus 2 times ab into bm इसको आगे वाले को ठीक से देखो bm square plus cm square तो यह हो जाएगा bm का square plus cm का square इसको अगर ठीक से देखोंगे तो वापस यहां पर पायतागोरस स्थेरम बन जाता है यह एक साइड का square है प्लस एक साइड का square है ठीक है is equal to क्या होगा इस छोटे से triangle का हाइपोटेनेस का square हो जाएगा तो मैं क्या करता हो bm square plus cm square की जगावे में bc square लिख सकता हो तो मैं यहां पर डारिक लिखेता हूँ bc का square क्या है उसके आपने पायजागोरस ठीक है अभी क्या जबते है वैल्यों डाल देते हैं तो ac का मतलब क्या है यह वह ac का मतलब है और उसका square ac का square ac इतना की उसका length कितना है और उसका square है तो r ठीक है उसके आगे लिखता हूँ a b का square a b का square a b का square मतलब a b vector के magnitude का square कितना है p तो उसका square p square प्लस bc square अभी bc लिखता हूँ है bc मतलब यह रहा है इसका length मतलब कितना q q length है उसका square मतलब q square plus 2 a b a b मतलब यह से कितना p अभी bm को ठीक से जेगो bm कितना है q cos theta q cos theta तो therefore r क्या हो जाएगा पूरा ही किसमें जाएगा अंडरूप में p square plus q square plus 2p q cos theta तो दोस्तो यही हो जाएगा हमारे resultant का magnitude ठीक है parallelogram law यूज करके हमने जो resultant vector निकाला है उस resultant vector का magnitude क्या है r is equal to under rule p square plus q square 2p q cos theta well theta is the angle between both the vectors ठीक है तो उमिर करतो समझ में आगया होगा क्या करा हमने parallelogram बनाया एक perpendicular draw कर लिया बाहर से इसको एक्स्टेज कर लिया परपेंडिकुलर डॉरा करने के बाद जो size की length डालने है क्योंकि magnitude निकालना मतलब length निकालना तो magnitude magnitude का relation हम लेख सकते है चाहो तो आप screenshot ले सकते हो उसके बार में हम देखेंगे के यह resultant vector है यह resultant vector p vector के साथ में कितना angle बनाता है तो चलिए ओ देखते है तो दोस्तों हम प्याग्रोग्राम वेक्तर जो है उसका तो मैं यह आप एलिंग देता हूँ direction of r डा मतलब और की direction की वह पहले वेक्तर से या x-axis से कितना angle बनाता है तो ठीक है जब भी direction निकालने होगी आपको एक simple सा trigonometric function यूस करना है आज से बहुत पाद आगे जब जाओ गया तो भी वह ही त्रिक्ना मेंटर फंक्शन यूस करोगे और जिसका नाम है है टैनजनट फंक्षिन यह वह हम यूज करने वाइड है तो यहां पर ना बना रहा है तो क्या क्या यूज क्या ना एटे क्या आपॉसिट अपोन आड जेशन तो आपोसिट साइड क्या है यह रही तो एड़ीट अपाफीश क्या है तुम्हारी एेम एम यह तो बट एम की वेलज़ दालो, a to b plus b to m, a to b कितना है? p plus b to m कितना है? q cos theta, यह जारकर tan alpha, तो शिर्फ angle निकालना, डारिशिक मतलब क्या निकालना? शिर्फ angle निकालना, तो इधर tan है, उदर जाते वो जाएगा tan equals, q sin theta, अपोन p plus q cos theta, q क्या है? q vector का magnitude, Magnitude p क्या है? p vector का magnitude, theta क्या है? उन दोनों vectors के बीच का angle, तो यह alpha भी आपने निकाल लिया, alpha निकाल लिया, result vector का direction निकाल लिया, ठीक है? अभी, मानगो, यह alpha जो है, वो angle किस के साथ में है? x axis शिके साथ में है, या पिर p vector के साथ में है, मानगो इस vector के साथ में angle लिपना है, beta, तो बीटा क्या से निकालोगे से नॉलिव यूज करोगे और बीटा का फॉर्मला में डारेक लिख देता हूं यहां कहलेगा टैन इंवर्स जो वो बीटा कैसे बनाते हैं Q की जगा पर P डालो P sin theta और P की जगा पर Q डालो इंटर्चेंज पर तो यहां पर में लिखुंगा Q और Q की जगा पर P cos theta खत्म बाद यह हो जाएगा आपका beta ठीके तो दोस्तों इस तरह से आज हमने देखा कि क्या होता है उसका statement देखा उसको अच्छे से पढ़ लिया है उसको प्रू किया है और उसके बाद में जो अगली वीडियो में अगली कंसेप्स के साथ तब तक के लिए जैहिं